तत्पश्चात नौवें दिन नौवें दिन हम इसके पाइप का मुंह खोल देते हैं। ग्यारहवें दिन हम इसको पुनः पलटाई करते हैं और पलटाई करके उसी प्रक्रिया से पुनः हम थोक लगाते हैं, पाइप उसमें डाल करके और हम इसको ढक देते हैं। इसके बाद तेरहवें दिन तेरहवें दिन हम इसको जो है पूरा पाइप खोल देते हैं, पन्नी हटा देते हैं। पन्नी हटाने के पश्चात इसको हम तोड़ देते हैं, तोड़ करके सभी पाइप को निकाल देते हैं। अब पाइप निकाल करके फिर हम जो है इसको फैला देते हैं। पंद्रह दिन हमको जो है पंद्रहवें दिन पुनः जो है इसमें हम देखते हैं, नमी की जांच करते हैं, इसका रंग जांच करते हैं, ब्राउन कलर का होना चाहिए। इसके बाद हम इसकी बुआई करते हैं। अगर हम 10 कुंटल भूसा लेते हैं तो यह 30 कुंटल अच्छी उत्तम क्वालिटी की कंपोस्ट होती है। इसमें एक दो जांच करना हमारे किसान भाई आवश्यक है कि देहात में बहुत सारे साधन की कमी रहती है, तो आप एक चुटकी जो है खाद उठाइए और एक बर्तन में पानी के साथ उसको घोल दीजिए और पीएच पेपर ले लीजिए, उसके अंतर्गत उसको डुबा करके आप देखें, आजकल बहुत आसान है। तो उसमें पीएच जो है सात साढ़े सात तक अगर रहता है या नीचे एक दो पॉइंट कम रहता है तो खाद उत्तम मानी जाती है। अब हम बुआई करेंगे। अगर बेड में बुआई करते हैं तो पंद्रहवें से सोलहवें दिन वो खाद उठा करके बेड पे हम डाल देते हैं और एक फीट माने छः इंच ऊंचा हम डालते हैं। और जब खाद अच्छी तरह ठंडी हो जाती है तब हम उस पर जो है बीज का छिड़काव करके उसको बढ़िया सा मिला देते हैं। इसी तरह से एक फीट से डेढ़ फीट तक ऊंचाई में हम बेड को बुआई करके, और एक दूसरा भी तरीका है कि खाद में बीज अच्छी तरह मिला के बेड पे हम रख देते हैं। एक बात का ध्यान आप लोगों को रखना है कि प्रॉपर नमी होना चाहिए। खाद बनाने का काम आप अक्टूबर पंद्रह अक्टूबर तक हर हाल में ख़त्म कर लें। इसके बाद में बुआई तुरंत कर दें ताकि 15 नवंबर तक इसका केसिंग हो जाए। इस विधि से बनाई हुई खाद की उत्पादन क्षमता मिनिमम 25 प्रतिशत है, मैक्सिमम 30 प्रतिशत तक है। यानी अगर आप जो है इस विधि से खाद बनाते हैं और बुआई करते हैं तो आपको आ, कम से कम एक कुंटल कंपोस्ट में 25 किलो, ज़्यादा से ज़्यादा 30 किलो, जो कि हमारे यहाँ आज आधुनिक यंत्रीकरण के दौर में आपका बहुत ही अच्छा मतलब है। तो किसान भाई इस विधि को दो तीन बातें और बताना चाहेंगे कि आप इसमें बहुत सस्ता विधि से बनता है। भूसा का जो कास्ट है आपने देखा, इसमें दो पलटाई लगती तो अमूमन जो श्रमिकों की संख्या है कम हो जाती है। आजकल काम में लेबर कास्ट ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप 100 कुंटल कंपोस्ट बनाते हैं इस विधि से तो जो लंबी अवधि की खाद है उसमें 80 श्रमिक की, की आवश्यकता पड़ेगी, परंतु इस इस विधि से बनाने से आपको 30 श्रमिक की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस तरह से आप देखें कि 50 श्रमिक आपका बच गया। दूसरी चीज़ है उपज, उसमें 15 से 20 प्रतिशत उसका बायोलॉजिकल एफिशिएंसी, इसका जो है 25 से 30 है। दूसरी चीज़ है कि जब ये ये खाद क्वालिटी वाइज होती है, इसमें किसी भी तरह का इन्फेक्शन नहीं आता है।